पात सालों में आप क्या चाहते हैं इपुड़ी एलक्षन ना समय हो पोई ना गता पदी सवत रालो इब आरेस्ट पार्टी प्रजले केंजेश नो मी को दल्जू मी गटे केंजेश नो दल्जू राबो या आई सवत रालो मीरो यवर नी एंच को वाली मी जीविता लो यला हिसाब किताब का समय होता है जब आपको सरकार से पूछना पड़ता है कि सरकार ने आपके लिए प्रजले केंजेश नो मी को दल्जू पात साल में पड़ता है को का समय है चुनाव का समय है ये वो समय है जब आपको सोचना पड़ता है कि आपके पिछले पात साल में सरकार ने आपके लिए क्या किया और आगे पात सालों में आप क्या चाहते है हिसाब किताब का समय होता है जब आपको सरकार से पूछना पड़ता है कि सरकार ने आपके लिए क्या किया देखिए आपके जीवन जो है संघर से भरे हुए है संकटों का सामना आप रोज रोज करते हैं चाहिए जो यहां आसपास की यह जो दुकाने है यह रामा गिफ्ट कोर्नर, एलेक्ट्रोनिक्स, मोबाइल शॉप, यह स्वीट हाउस, यह छोटे छोटे जो कारोबार है, छोटे बिजनेस हैं, इनको रोज संघर्ष करना पड़ता है, सामना करना पड़ता है अपने समस्य सामना करते हैं उस तरह से आप सब भी जो खेती करता है, वो जो नौज़वान है, वो, जो मेरी बहने हैं, आप सब आप सब अपनी-अपनी समस्याओं का सामना करती है, और सब के जीवन में संघर्ष है, तो ये जो आपका जीवन है जिसमें रोज रोज आपको किसी संघर्ज का सामना करना पड़ता है इसमें आप अपनी सरकार से क्या आशा रखते हैं क्या उमीद रखते हैं सरकार से कोई आशा नहीं है क्योंकि दस सालों से सरकार ने आपको दिखा दिया जो आपके संघर्ष हैं आपके संकट हैं आपकी समस्याएं हैं उनका कोई मतलब नहीं है सचाई ये है कि सरकार से आपको उमीद करनी चाहिए आपकी आशा होनी चाहिए कि ये जितने सारे आपके संकट हैं जितनी समस्याएं हैं इनका सामना करने के लिए सरकार आपकी मदद करें जो छोटे दुकांदार हैं जो बिजनस चोटे बिजनस चलाते हैं माद्यम साहिज के बिजनस चलाते हैं आपको उमीद होनी चाहिए थी नोट बंदी में सबसे बड़ा संकट आप पर आया उसके बाद कोरोना आया और मुश्किलें बढ़ी उसके बाद GST आया और मुश्किलें आपकी सरकार ने बढ़ाई आपकी समस्याओं को आपकी सहायता करने के लिए सरकार ने मदद नहीं की नोटल रद्धु समयम लोगानी एंडी चाला कस्टाल उच्च नें एटियम लदेगर निलबडी पैसल लिसको अला नी चाला कस्टाल बड़्डारू तरवात करवना समय उच्चिंदी मीर अंदर यंणो इब्बंदलु फेस जेसारू तरवात जीएस्टी उच्चिंदी दानिवल्लकूड मीर अंदर यंणो इब्बंदलु पड़्डारू उसी तरे से मेरे नौजवान भाई बैन जो यहां खड़े हैं आपको उमीद रखनी चाहिये थी कि आपको रोजगार मिले लेकिन आपके सपने तोड़े गए मेरी बैनों पर रोज रोज अत्याचार होता है रोज रोज और महेंगाई यतनी बढ़ चुकी है कि मुझे मालूम है कि सबसे जादा मुश्किल आपको होती है बहनो अप घर पे भी महहनत करती हो बाइर meanty मी करती हो ज्जश की नौकरी है नौकरी में भी करती हो आप बच्चों की परवरिष करती हो दिन रात आपकी महनत नहीं बंड़ होती आप तब सोती हो जब परिवार के सारे सदस्य सो चुके होते है लेकिन आपकी सरकार ने आपको मदद करने के लिए अपने पेरों पे खड़े होने के लिए या महिंगाई का सामना करने के लिए कुछ नहीं किया मेरे किसान भाईयों को मदद नहीं मिलती सहायता नहीं मिलती चाहे खाद हो बिजली हो चाहे खाद ट्रैक्टर हो कुछ भी हो सब महंगाई बहुत मुश्किले हैं खेती से कमाई नहीं हो पाती ऊपर से सरकार ने आपके कर्ज माफ नहीं किये तो आत्म हत्याएं भी बढ रही है किसानों की और सरकार फिर भी आँख मुंद के बैठी है तेलंगाना के बड़े बड़े नेता अपने महलों में अपने फार्म हाउस में बैठ कर सरकारे चला रहे हैं तेलंगाना लो उन्न डवांडी तेलंगाना का संबढधी न सोंदी 30 सनाहैख लो प्यत्ता फ़ामाउस लौ प्यत्ता इनलनलो विला संबनत माइन अट्वांडी जीवित अन्जीविस्त नार्कार नी मी अपना मुहहिस्ता हो नानू आपकी यहां पे भी बड़ी-बड़ी समस्याएं है जो RRR का प्रोजेक्ट है उसमें कितना ब्रश्चाचार हुआ है यहां कितने लोग उसी प्रोजेक्ट से पीडित हैं और विस्थापित हुए उसकी वजे से अनिल रेटी जी आपके साथ खड़े हुए लेकिन आपके विधायक ने मूँ नहीं खोला क्या मेरे भुनकर भाईयों की समस्याएं हैं बहुत सारे वादे किये गए थे आपसे रखे नहीं गए आपकी कोई मदद नहीं होती दस सालों से बी आरेस की सरकार चल रही है तेलंगाना में इनके सारे नेता बड़े-बड़े महलों में बैठे हैं इनकी जितनी भी नीतिया हैं सब बड़े-बड़े उध्योग पतियों के लिए हैं ये छोटे दुकानदार, छोटे बिजनस वालों, मिडल क्लास, गरीबों, किसानों, आदिवासियों, दलितों के लिए कुछ नहीं है तलंगाना का नो जबान इस प्रदेश के लिए लड़ा सेक्लों नौजवानों ने अपनी जान दी उनका खून आपकी भूमी में मिला हुआ है और आज बी आरेस के दस सालों के राज के बाद उनहीं के भाई बहन रो रहे हैं पढ़ाई करते हैं मैनत करते हैं उनके माँ बाप फीज भरने के लिए दिन राप कड़ी मैनत करते हैं पेपर देते हैं भरती के लिए पेपर लीक हो जाते हैं कितनी भी मैनत करते हैं, कितना संघर्ष करते हैं, फिर भी जैसे आप सबने कहा, कोई रोजगार की उमीद भी नहीं रख सकते हैं। आप सब तलंगाना के लिए लड़े, क्या इसलिए लड़े, कि आपकी सारी आशाएं, आपके सारे सपने तोड़े जाएं, और आपका भविश्य अंध्कार में हो। मी रंधर हो तलंगाना कोसम, मी प्राणल नर्पिनचिंदी इंद के ना, मी करे उत्यकाल रानांद के ना, मी कु येमजी, मी लीरदल ल्येर लाश भळंचर के इंदी इंद कोसम, तलंगाना करे लें умीज़य आपका आउं नार। उपर से नीचे तक हर स्तर पर ब्रश्टा चार है कोई भी प्राजेक्ट पूरा नहीं हुआ कालेश्वरा मारार कोई भी प्राजेक्ट पूरा नहीं हुआ लेकिन उसमें से कमिशन बहुतों ने खाया तेलंगाना का गरीब और भी गरीब होता चला गया और बी आरेस पार्टी अमीर होती चली गई भी और इस पार्टी लो 99 लो लो बागा रोज रोज की देनवंतér लो मीर मात्रम रोज रोज की पेदवार रहने विशानी जब ता उन Наुऊ चाहे बीजेपी हो चाहे बी आरेस हो इनकी नीतियां सिर्फ सत्ता में रहने के लिए हैं ताकि सत्ता में रहकर इनकी पार्टियां अमीर बने इनके नेता अमीर बने चुनाओ आने के समय पोल मैनेजमेंट का काम शुरू करते हैं लेकेन आपको इने सिखाना पड़ेगा कि तेलेंगाना की जनता भिकेगी नहीं तेलेंगाना की जनता अपने अधिकारों के लिए पहले भी लड़ी है आज भी लड़ेगी आपको दिखाना पड़ेगा कि तेलेंगाना की जनता बहुत समझदार है दस सालों से देख रही है दस सालों से देख रही है कि एक ऐसी सरकार चल रही है जो जनता के लिए नहीं काम करती आपको समझाना पड़ेगा दिखाना पड़ेगा कि आप जानते हैं कि अगर बी आरेस की सरकार पाथ साल और के लिए आई तो फार्म हाउस से चलेगी सरकार आपको दिखाना पड़ेगा कि आप जानते हैं कि अगर बी आरेस आई तो लाइन्ड और लिकर माफिया राज करेंगे अगर बी आरेस वापिस आई तो पेपर लीक होते चले जाएंगे अगर बी आरेस आई तो ब्रस्टा चार बढ़ेगा अगर बी आरेस आई तो पक्के घर नहीं बनेंगे अगर बी आरेस वापिस आई तो महिलाओं पर अत्याचार नहीं रुकेगा अगर बी आरेस वापिस आई तो तेलेंगाना शराब में डूपता चले जाएगा अगर बी आरेस वापिस आई तो तेलेंगाना का कर्ज बढ़ता चले जाएगा अगर बी आरेस वापिस आई तो दलेतों और आदिवासी भाई बेहनों को अपना हक नहीं मिलेगा दोराला तेलेंगाना मजबूत होगा और आई तो और प्रजा कम जोर होंगी और कॉंग्रेस आई तो प्रजा पालना भवन से सरकार चलेगी कॉंग्रेस पार्टी वसते प्रजा प्रभुतों वससुन्दी प्रजेल की सम्मंदिंजी दोरली प्रभुतों वस्सुन्दीक जबता हो नारू कॉंग्रेस आई तो जिस तरह से हमने राज़स्थान और चतिस गड़ में रोज़गार दिलवाएं हैं उस तरह से आपको यहां भी रोजगार दिलवाएंगे अगर कॉंग्रेस पार्टी आई तो आपका पैसा आपके जेब में वापिस डाला जाएगा आपको जमीन के पट्टे मिलेंगे आपको भर घर बनाने के लिए पैसे मिलेंगे अगर कांग्रेस आई तो मेरी बैनों आपको पच्छिस रुपए हर महीने मिलेंगे आपके जले लगो कांग्रेस प्रभुतुल रागे ने प्रती नेला रुंड वेला आई दू अंदल रूपए लोस्ताएं जबताओ नरू आप पूरे तेलेंगाना में जहां भी जाना चाहें आपकी बस यात्रा फ्री होगी राइ तू को ताकत मिलेगी धान पे पाथ सो रुपए प्रती कुइंटल बोनस मिलेगा प्रती उककर की प्रती एकरान की आईदू वंदल रूपए लिए एक्स्ट्रा बोनस देवसायदार लकू राइधा निलकू अस्ताएं जबताओ नरू चौपेस गंटे बिजली दिल्वाएंगे और दोसो यूनिट बिजली फ्री मिलेगी और किसानों को पसल का सही दाम मिलेगा MSP गैरंटी होगी बुजूर्गों को चार हजार रुपए मिलेंगे पेंशन के लिए और प्रजाला तेलंगाना मजबूत बनेगा देखो बेनों और भाईयों सीधी सी बात है आपको इंदिरम मा याद है सोनी अम्मा से प्यार करते हो क्यों करते हो क्योंकि उन्होंने आपकी सेवा की जब आप संकट में आपकी आवाज सुनी उनकी जो सरकारे थी उनका जितना भी काम था वो आपके पक्ष में किया किया सीधी सी बात है एक तरे की राजनीती एक तरे की सरकार जनता के लिए चलती है जनता के हित में चलती है और दूसरे तरे की राजनीती दूसरे तरे की सरकार सिर्फ अपने हित में चलती है सिर्फ अपने नेताओं के महलों को बनाने के लिए ब्रश्टा चार करने के लिए और सत्ता में रहने के लिए चलती है आप दस सालों से केंद्र में बीजेपी का राज देख रहे हैं दस सालों से यहां पे के सी आर जी का राज देख रहे हैं ये दोनों साथ साथ चलते हैं बी आरेस बीजेपी की मदद करती है बीजेपी बी आरेस की मदद करती है और इनका तीसरा साथी MIM जो तेले गाना में सिर्फ BRS और BJP की मदद के लिए आये हैं OECG सबसे बड़ा आकरमन राहूल गांदी जी पे करते हैं राहूल गांदी जी वो शक्स है जो कन्या कुमारी से कश्मीर तक चले इस देश को एक आवाज में एक करने के लिए और OECG हर भाशन में राहूल गांदी पर आकरमन करते हैं OECG आरू प्रती निमशं प्रती रोजू राहूल गांदी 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 ये दो रखवाई रट्वांटी व्याक्यली चेसता हूं डार जबता हूं डारू अलग-अलग प्रदेशों में 40-50 सीटे लग रहे हैं यहां आकर 9 सीटे लग रहे हैं तुम में जी सीट लग ने पोड़ा टंजेसी बी आरेस बीजेपी पार्टी की मदद का उंट इंडिया रेविशं जबता हूं नरू यह तीनों एक तरफ हैं बीजेपी जो पिछले 10 सालों में दुनिया की सबसे अमीर पार्टी हो गई है जिसने देश की सारी संपत्ती अपने बड़े-बड़े उद्योग पती मित्रों को दे दी बी आरेस जो तेलेंगाना की सबसे अमीर पार्टी है जिसके ब्रष्ट नेत अपने महलों में रहते हैं जनता से नहीं मिलते और M.I.M. जो इनकी मदद करती है यह तीनों एक तरफ है दूसरी तरफ कॉंग्रेस है एक तरफ ब्रष्टाचार की राजनी थी दूसरी तरफ सच्चाई की राजनी थी एक तरफ अपनी सत्ता को बटोर के अपने लिए रख दूसरी तरफ आपको जनता को शक्ती और सत्ता देने वाली राजनी थी है ओका पक्का कांग्रेस पार्टी प्रजाप्रभुत्तों इंको का पक्का बी आरेस बीजेपी यम्म पार्टी प्रभुत्तों वालना के पुड़ु गोड़ा अधिकारन लो उंडालने आलो चन उन्डाली मी बाधल्लो इप्पंदुलो निलबाडेली याने आलो चन लेदू वाल्लो गता पधिसमत्सराल का पालिस्तो बीजेपी पार्टी बारत्धेशनलों ने कादू प्रपंचल्लों ने धनवंतुले इन आट्वांटी पार्टी गा तैरेनी इककडु नोटने बी बारत्धेशनलों 99 चन पार्टी लकर्णा बागा उन्डवंतुलेटर मुझे कोंदी अमग्रेस पार्टी मातरम प्रजला पकांच अप्ताऊ Tutaj कॉंग्रेस पार्टी आपको छे गारंटी दे रही है छे गारंटी इस आधार पर कि करनाटका में हमने गारंटी दी आज वो गारंटी पूरी हो रही है चत्तीस गड़ में हमने गारंटी दी वहां चत्तीस गड़ में पूरी हुई है राजस्थान में हमने दिवा हो रही है इस आधार पर आज यहां खड़े होकर आपको हम छे गारंटी दे रहे हैं पहली गारंटी मा लक्ष्मी योजना मेरी बैनों के लिए पच्चिस सो रुपय हर महीने इनके अकाउंट में जाएंगे पाथ सो रुपय का सिलिंडर मिलेगा और पूरे प्रदेश में घूमने के लिए बस में फ्री पास मिलेगा मा अपका चले लगोसाओ मा मला कोसाओ दूसरी रायतू भरोसाओ आज आपको प्रती एकर दस हजार रुपय मिलते हैं कॉंग्रेस पार्टी सालाना प्रती एकर आपको पंद्रा हजार रुपय देगी और खेत मजदूरों को बारा हजार रुपय दो लाक रुपय तक फसल का लोन माफ होगा और धान के लिए प्रती कुंटल आपको पाथ सा रुपय का बोनस मिलेगा ये हमने करके दिखाया है करनाटका में महिलाएं फ्री पजाती हैं बस में राजिस्तान अर्चातिस गड़ में कर्ज माफ हुए किसानों के करनाटकलो मा महिललो मा अक्कचललो उचित दस सुप्रेहान चेस्ता हुन नरू आलरेडी इपड़ प्रकतिलो नरुस्ता हुन दियां जबता हुन नमू अटलने हिदर राष्ट्रालों गुड़ा व्योसायदारलक रुणमाफी गुड़ा जेस्यामू इकड़ गुड़ा प्रबुत्वलों की रागने रंडु लक्षलो रूपायल एककालो रुणमाफी चेस्ता हुन नरू तीसरी गारेंटी ग्रियर जोती 200 यूनिट बिजली फ्री और 24 घंटे आपको बिजली मिलेगी इरवाईनालो गंडला नान्यमाईना वित्यतो प्रती इंटी की रुण वंदला गंडला उचिता यूनिट लो उचिता करेंटी स्थावों जबताओ नामू चोथी गारेंटी इंद्रामा इंडलू स्कीम आप घर बनाना चाहेंगे तो घर के लिए आपको जमीन फ्री मिलेगी और पांच लाख रुपे आपको पैसे मिलेंगे घर बनाने के लिए पांच्वी गारेंटी राज्या रोग्यश्री इसमें बुजर्गों को चाहेंगे तार हजार रुपे प्रतिमा मिलेंगे दस लाख रुपे का आपको हेल्थ इंशॉरंस मिलेगा ताकि दस लाख रुपे तक आपका इलाज फ्री होगा ये भी अमने राजस्थान और चत्तिसगर में किया है राजस्थान चत्तिसगर लो मना पेदमांशल को तातलक सम्मन बींची आल्रेडी में पदिलक्षल रुपायला हेल्थ इंशुरेंस दिस्ताओ नम आरोग्य भीमा कांग्रेस पार्टी प्रभुत्त लोग कि रागयने नालगु वेला रुपायल चेहीत अपतकम कि चाटी गारेंटी युवा विकासम के तहत विद्या भरोसा कार्ट मिलेगा युवाओं को जिसमें पांच लाक रुपे तक का लोन आपको बिगेर ब्याज के मिलेगा जैसे राजस्तान में कांग्रेस की सरकार ने दो लाख रोजगार दिये उसी तरह यहाँ पे दो लाख रोजगार कम से कम हम दिलवाएंगे और तलंगाना के शहीदों के परिवारों के लिए कम से कम एक रोजगार हर परिवार को मिलेगा मेरे OBC भाई बैनों के लिए 42 प्रतिशब BCR अक्षान और नई लीडर्शिप बनवाई जाएगी लोकल बाडीज में आदिवासी भाई बैनों के लिए जो योग्य है उनके लिए जमीन के पटे मिलेंगे और वन अधिकार कानून इस प्रदेश में लागू कराएंगे आदिवासी भाई बैनों के लिए अंबेद कर अभाय हस्तम स्कीम बनेगी जिसके जरीए बारा लाक रुपए मिलेंगे और कल्यान मस्तू योजना के द्वारा जो बीपील घरीब परिवार हैं जब उनकी लड़कियां उनकी बेटियां शादी करेंगी तो दस ग्राम सोना और एक लाक रुपए की मदद दी जाएगी बेगार डलेत और आदिवासी भाई बैनों के लिए उनके परिवारों के लिए छे लाक रुपए की मदद मिलेगी तीन नए निगम बनाए जाएंगे माडिगा माला और अन्या ऐसी जातियों के लिए हर निगम को साड़े साथ सो करोड दिये जाएंगे ताकि वो खास आपके विकास के लिए काम कर पाएंगे